हेलो एवरीवन, कैसे हो सब? सो, काफ़ी बच्चे पूछ रहे थे CGL 2022 में टीयर वन की एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या हो सकती है, तो चलो इसके ऊपर बात कर लेते हैं आज। वैसे तो देखो यार, मतलब बहुत ज़्यादा कंसर्न करने की जरूरत है नहीं, आप लोग बढ़िया तैयारी कर रहे हो, शानदार चीज़ें चल रही हैं। टीयर वन के कट ऑफ की अगर बात करें तो कुछ भी नहीं जाने वाली नहीं, जो बच्चा ठीक ठाक हल्की फुल्की भी तैयारी कर रहा होगा कंसिस्टेंसी से, उसका टीयर वन आराम से निकल जाएगा। ठीक है, कैसे निकल जाएगा आज यहाँ पे बात कर लेते हैं। वेब CGL 2020 का टीयर वन का अगर आप रिजल्ट देखोगे तो वहां से आपको पता चलेगा कि 132 से ज़्यादा नंबर कितने बच्चे लेके आए थे भाई, लगभग बावन हज़ार बच्चे ऐसे थे जो 132 से ज़्यादा स्कोर लेके आए थे। ठीक है, और CGL 2021 का अगर आप देखोगे तो वहां से आपको पता चलेगा 130 से ज़्यादा भाई जो है लगभग उनचास हज़ार बच्चे थे जो कि 130 से ज़्यादा नंबर लेके आए थे। ठीक है, तो इन दोनों ही आंकड़ों से आपको देख के लग रहा है कि अगर प्री का पेपर जो इसका और इसका सेम लेवल का था, वैसे ही अगर CGL 2022 का आता है तो भाई 130 से ऊपर जो है लगभग पचास हज़ार बच्चे आते हैं। ठीक है, ये कब आ रहे हैं कि जब भाई आपकी वैकेंसी जो है आठ नौ हज़ार के आसपास होती है, लेकिन इस बार वैकेंसी जो है तीन से चार गुना है। तो क्या हम ये नहीं कह सकते कि भाई इस बार भाई जो भी कट ऑफ जाएगी जनरल की, उसमें पहले जो बच्चे लिए जाते थे उससे कम से कम तीन से चार गुना ज़्यादा बच्चे लिए जाएंगे। भाई यहाँ पे अगर मान लो बावन हज़ार बच्चे या पचास हज़ार बच्चे अगर यहाँ पे लिए जा रहे हैं तो लगभग ऐसा कहा जा सकता है कि अगर वैकेंसीज कम से कम कम से कम तीन गुना भी मान लें, या फिर ये कह लें कि कम से कम तीन गुना ज़्यादा बच्चों को इस बार मेंस के लिए बुलाया जाएगा, पिछले बार बुलाते थे उससे, तो लगभग डेढ़ लाख ऐसे बच्चे होंगे जो कि जनरल के कट ऑफ को क्लियर कर रहे होंगे। ठीक है, मतलब जनरल के कट ऑफ से ऊपर डेढ़ लाख बच्चे जो है नंबर लेके आएंगे, मतलब उसमें काफी ओबीसी के भी होते हैं, ईडब्ल्यूएस, एससी, एसटी के भी आ जाते हैं बच्चे। तो यहाँ से आप एक बात बताओ, जब पचास हजार बच्चे जो हैं वो एक सौ तीस से ऊपर नंबर लेके आ रहे हैं, तो क्या यहाँ से लगभग ये नहीं कहा जा सकता कि भाई डेढ़ लाख बच्चे, वन पॉइंट फाइव लाख बच्चे ऐसे होंगे जो कि एक सौ पाँच प्लस स्कोर मार रहे होंगे? भाई नहीं कहा जा सकता क्या? भाई पच्चीस नंबर नीचे, एक सौ तीस से अगर मैं पच्चीस नंबर घटा दूं तो एक सौ पाँच आएगा, तो इन पच्चीस नंबर नीचे में करीब एक लाख बच्चे और आ जाएंगे, है ना, क्योंकि पचास हजार तो इससे ऊपर थे और डेढ़ लाख इससे ऊपर है, यानी इसके एक सौ पाँच और एक सौ तीस के बीच में लगभग एक लाख बच्चे। ठीक है, हो सकता है, ऐसा कोई बड़ी बात नहीं है। तो यहाँ से आपको दिख रहा है कि भाई अगर सब कुछ चीज़ें वैसी ही रहे तो कट ऑफ जो है एक सौ पाँच से ऊपर नहीं जाने वाली। ठीक है, ये तो मैंने कम से कम माना है तीन ही गुना बच्चे लिए, हो सकता है चार गुना बच्चे लिए जाए, तो कट ऑफ और भी डाउन आ सकती है। और ये जो एक सौ पाँच है ये कौन सा स्कोर है? ये आपका नॉर्मलाइज्ड स्कोर है। ठीक है, ये रॉ स्कोर नहीं है। तो अगर कोई बच्चा सौ नंबर लेके आएगा तो उसका नॉर्मलाइज्ड हो सकता है कि एक सौ पाँच वैसे बन जाए, पाँच नंबर लगभग बढ़ जाते हैं हर बच्चे के जो सौ के आसपास लेके आता है। यानी अगर आपका रॉ स्कोर हंड्रेड आ रहा है, अगर आप सौ नंबर लेके आ रहे हो तो आपका प्रीलिम्स जो है आराम से निकल सकता है। बट वही बात है, कॉन्फिडेंस नहीं आएगा, मेंस देने में कॉन्फिडेंस नहीं आएगा बिल्कुल भी। सौ नंबर लाके अगर रॉ, अगर आप प्रीलिम्स के कट ऑफ क्वालिफाई कर लोगे तो मेंस में बड़े डरे डरे बैठोगे, है ना। देखो सौ नंबर बड़े आसानी से लाए जा सकते हैं। अगर मैथ्स में तीस, रीजनिंग में तीस, इंग्लिश में तीस और जीके में दस नंबर भी लेके आओ तो भी जो है आपका टोटल हंड्रेड बन जाता है। ठीक है, ये बहुत ही साधारण सा स्कोर है। कोई भी बच्चा जो नई नई CGL की तैयारी करना शुरू करता है वो सौ नंबर लगभग लेके आ ही जाता है mock test में, है ना। अस्सी नब्बे से शुरुआत करते हैं, पर पंद्रह बीस दिन या एक डेढ़ महीने की तैयारी में अपना सौ स्कोर वैसे आने लगता है, लेकिन मजा नहीं आएगा ये स्कोर ला के जब आप मेन्स में बैठोगे ना तो आपका मतलब एक सेल्फ डाउट सा रहेगा कि यार वो बच्चे जो मतलब बढ़िया स्कोर मार के बैठे थे, ऐसे बच्चे जो मैथ्स में, रीजनिंग में, इंग्लिश में सब में पैंतालीस से ऊपर नंबर लेके आए थे, कहीं कहीं पे पचास भी नंबर लेके आते हैं बच्चे ना, इंग्लिश में बच्चे पचास में पचास ले आते हैं, मैथ्स में ले आते हैं, कई बच्चे रीजनिंग में भी लेके आते हैं। तो ये ऐसे इस तरीके से लगा अगर आप लाओगे मैथ्स में पैंतालीस प्लस, रीजनिंग में पैंतालीस, इंग्लिश में पैंतालीस प्लस और जीके में बीस प्लस, तो जब आप 155 प्लस का स्कोर लेके आओगे तो बढ़िया कॉन्फिडेंस आएगा, मेंस देने में आपको मजा आएगा, ठीक है। प्रीलिम्स की कट ऑफ क्लियर करना कोई बड़ी बात नहीं है, वो बच्चे जो जिन्होंने रिसेंटली तैयारी शुरू की होगी आराम से प्री की कट ऑफ जो है आप लोग क्लियर कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन असली सिलेक्शन जो है वो मेंस से ही होगा, ठीक है। जितना बढ़िया प्रीलिम्स में परफॉर्म करोगे उतने अच्छे कॉन्फिडेंस के साथ मेंस में बैठोगे, ठीक है। एक बार चेक कर लो आपका क्या स्कोर आ रहा है, डेफिनेटली मॉक्स तो आप दे ही रहे होंगे, फिर भी अगर कोई बच्चा रह जाता है किसने अभी तक मॉक्स नहीं लिए हैं तो भाई आप लोग टेक्स्ट बुक के मॉक्स ट्राई कर सकते हो। टेक्स्ट बुक के मॉक में आपको SSC के पुराने सारे पेपर मिल जाएंगे mock test के फॉर्म में, है ना। तो वहाँ पे आप मतलब 2020 के और 2021 के जो पेपर है, 20 के और 21 के सारे पेपर लगा के देखो, वहीं से आपको आइडिया लग जाएगा आपका रो स्कोर कितना आ रहा है। और अगर आप मतलब कंसिस्टेंसी से 110, 115, 120 लेके आ रहे हो तो निश्चिंत होकर आप सो सकते हो, मतलब बड़े प्यार से आपकी कट ऑफ निकल जाएगी। और इसमें अगर आप भाई कोड का इस्तेमाल करोगे, BHAI, भाई कोड लगाने से जो भी उस टाइम का मैक्सिमम डिस्काउंट चल रहा होगा एक तो वो मिल जाएगा, प्लस एक टेन परसेंट का एडिशनल डिस्काउंट भी मिल जाएगा, ठीक है। इनके ऑफर्स आते रहते हैं टाइम टू टाइम। बढ़िया मॉक्स है SSC के, एटलीस्ट पुराने सारे पेपर आपको यहाँ पे मिल ही रहे हैं, तो एकदम एग्जाम ओरिएंटेड मॉक्स मिल रहे हैं। तो SSC के पुराने पेपर जो एटलीस्ट 2021 के, 20 के, 19 के, ये तो आपको डेफिनेटली करके ही जाना चाहिए, ठीक है। तो जो लास्ट का जो टाइम बचा आपके पास <clears throat> लगभग 20 दिन रह गए हैं। इन 20 दिन के अंदर जो एक्चुअल आपको जो अभी काम करना है वो ये जो पढ़ा है उसका बहुत बार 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 रिविजन करना है, प्लस मैक्सिमम आप ट्राई करो कि डेली एटलीस्ट 2 से 3 मॉक्स लगाओ, है ना, 2 से 3 मॉक्स लगाओ और रिवीजन करो, कुछ नया सीखने की कोशिश मत करो। मैथ्स में मतलब नया सीखने के मतलब कि मैथ्स में जो जिस तरीके से आप क्वेश्चंस करते आए हो उसी तरीके से करो, कोई ऐसी नई हुई ट्रिक व्रिक देख ली और बहुत ज़्यादा आपने प्रैक्टिस की नहीं है ना, तो मतलब एग्जाम में ये चीज़ें बैकफायर कर जाती है, मैं बता रहा हूँ, ठीक है। वो क्या थोड़ी ही नहीं पढ़ सकते, कोई दिक्कत नहीं है, बट पुरानी सारी रिवाइज करनी जरूरी है। मतलब ये नहीं कि आपने पुराना रिवाइज किया नहीं और आप नया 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 पढ़े जा रहे हो तो फिर वहाँ पे आपका लॉस हो जाएगा, क्योंकि जो आप पढ़ चुके हो उसमें से आपके नंबर नहीं कटने चाहिए, ठीक है। जो पढ़ा नहीं है उसमें से नंबर कट जाए कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो बड़ा आसानी से निकल जाएगा प्रीलिम्स के, तो बिल्कुल भी टेंशन मत लो। अगर आपने कंसिस्टेंसी से पिछले 1-2 महीने से अगर आप तैयारी कर रहे हो तो आंख बंद करके आपका प्रीलिम्स बड़े प्यार से निकल जाएगा। मेंस में ट्राई करो, जैसे मैंने पहले भी कहा था, मेंस में ट्राई करो, मतलब बढ़िया से बढ़िया 300 तक मतलब स्कोर लाने की कोशिश करो अगर आप जनरल कैटेगरी से आते हो तो, है ना। 300 जो है एक एक्सट्रीम SAFE SCORE है, इससे कुछ कम में भी जो है आपको मतलब कोई ना कोई पोस्ट डेफिनेटली मिल जाएगी, बट आप टारगेट रखो 300 का, ठीक है, आउट ऑफ 390 बढ़िया स्कोर माना जाएगा, बहुत बढ़िया स्कोर माना जाएगा। तो अभी लास्ट के 20 दिन बचे हुए हैं, मतलब मैक्सिमम जितना आउटपुट दे सकते हो अपना वो दो, मतलब ये फील नहीं होना चाहिए कि यार मतलब अपन और पढ़ाई कर सकते थे कि नहीं, है ना। आपका 100% दो, जो भी आपका जो फिर स्कोर आता है उसको चुचकार के रख लेना प्रसाद की तरह, क्योंकि एक सेटिस्फैक्ट्री स्कोर होगा वो। अगर आप अपना 100% नहीं दे रहे फिर हमेशा ही लगेगा काश ये कर लिया होता, काश वो कर लिया होता, तो काश इतने एक्स्ट्रा नंबर आ गए होते, ठीक है। तो चलिए फिर इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Tata, take care, bye bye.